अच्छा टोपेक शिक्न्या पुर्वी अपलेला या चाप्ट्र मुदिल शुरुवाती चा कॉंसेप्ट्स माइटी आसेदा हागा त्या करिता आवश्यक वीडियो ची लिंक डिस्क्रिप्चन बॉक्स मुदे दिली लिया है हाँ फ्रेंड्स आवब यू अवर वीडियो लेक्च्छर स्रीज अन दी चाप्टर मेकानिकल प्रॉपर्टिज और सिंप्ली फ्लूड मेकानिक्स तर आथ प्रेंड्स या सिरीज मदे आपन फ्लूड मंझे नहीं काए वाट इस अट्मस्फेरिक प्रेशर वाट इस फ्लूड प्रेशर वाट इस दी गेज प्रेशर और इस अब्सुलूट प्रेशर या संदरबात डिस्केशन पूर्ण के लिला है आनी माक्चे लेक्चर प्रेंद आपन atmospheric pressure चे कई examples शुद्धा शिकले लो तर आच्चा या लेक्चर मदे आपलेला हेच discussion तुलशो पुडे यून फ्यूड शुब अपतेत एक important point शिकाई चाए जला आपन मनतो hydrostatics paradox so listen carefully and try to understand what is hydrostatics paradox and now how it is not a paradox so paradox मनझे काई तर paradox मनझे विरोधाभास so fluid चा नेचर वापतीत क्यों हाँ फ्यूड चा बिहेवियर वापतीत हाँ इमका काई paradox है है आपन समझून ग्यूँ या करिता आपन काई करूयात कि तीन डिफरेंट कंटेनर ग्यूड या तिनी ही कंटेनर चा जो बॉटम एरिया है जो बेस एरिया है तो सार का ग्यूड परुंत तेचा जा वाल्स है त्या वाल्स डिफरेंट भल्लूम कंटेन करतील आशा पद्धतिने कंटेनर ग्यूड आपन करणी है different. So here the walls of the container A are vertical or straight, the walls of B are not vertical, they are inclined outside and the walls of the container C are inclined inside. That's why what will change in this three container, या तिन चंटेनर मदे काय चंग विल? या तिनी चंटेनर मदे जवड़ा फल्लूम एंख्लोस विल हा फल्लूम काय असल? इन चंटेनर मदे जवड़ा जास्त फल्लूम काय विल? ए कंटेनर मदे प्यक्षा कमी विल? आणि सग्रात कमी फल्लूम मास या पंटेनर C मदे बसे न। So these are having different fluid mass, आपने यांच मदे fluid भरताना एक गोष्ट कटक्षन पाल दिलिया है, आनि तियाशिया है कि या तिनी ही fluid मदे जे height of fluid आहे, that is the level of the fluid above these bills is same. The fluid in all these three containers is at same vertical level याच. या तिनी मदे fluid चा भले mass different है, volume different है, परन्तो तिनी ही मदे fluid ची vertical height है, ति सेम आहे, आनि ति कितिया है या चाहे. Now suppose I ask you to guess what will be the fluid pressure at bottom of these three containers, then what will be your answer? समझा मित मला आता या तिकानी guess करे संगितला, कि या तिनी ही container चा बेसला fluid pressure कितिया से? कुंतिया container मोथे जसता से? कुंतिया container मोथे कमी आसे? समझा हाजो container A आहे, या चा बेसला या चा bottom और अस्टेला pressure आपन consider करू PA, हाजो container B आहे, या चा bottom और अस्टेला pressure consider करू PB, आनि या container C चा bottom फेसला अस्टेला pressure consider करू आपन PC, then what will be your calculation about PA, PB and PC? so any of you may think that this A has a moderate amount of fluid, B has large amount of fluid and C has lesser amount of fluid, तो या तीनी container कर निट पाइला, तर एक गुस्टा अपलेला search कलते कि B container मदे fluid चा मास सगड़ात जासते, एक container मदे moderate है आनि C container मदे सगड़ात कमी आए, आता या bottom face वर pressure को नमों तैर होईले लासे, तर या bottom face वर तैर होनार pressure हाज जो bottom face आए, तो bottom face जितक्या fluid चा मास सपोर्ट करे लेला है, या fluid चा मास मूले एक होतासला पाइले जार थी या ठीकानी moderate मास है, या ठीकानी just मास आए, आनि या ठीकानी कमी मास आए, त्यार थी pressure at B should be greater than pressure at A which should be greater than pressure at C तो आप लेला सहासला बाट होता हुआ शक्त कि B चा bottom होर सगयाद जासता pressure आएले या या जासता load, सगयाद जासता weight, क्यों सगयाद जासता fluid support के लेगे लेले, सगयाद कमी C चा bottom आएले या कारनी ते fluid mass that has been supported is less आणि या दो गांचा मदे या ए पॉइंट चा बेस वरिल ए कंटिनर चा बेस वरिल प्रेशर आशला पाइजे जर्यक्रून आपना से लिव शक्तो कि PB is greater than pressure at B is greater than pressure at A which is greater than pressure at point C but if we try to measure the pressure at these three bottoms experimentally आपन जर एकादी fluid gauge क्यों एकादी pressure gauge क्यों एकादी pressure measuring device वापरून जर या तिनी ही container चा बॉटम ला आशला जर प्रेशर मेजर केल एक्स्परिमेंटली मेजर केला actually pressure gauge वापरून मेजर केला तर आपलेला सदिस्त की आपला हाजो initial अंदाज है की pressure at B will be greater than pressure at A which will be greater than pressure at C fails हांदाज खोटा ठरतो pressure measuring gauges या तिनी ही बॉटम ला समान pressure दाको थिल they will indicate that pressure at A or the pressure at the bottom of B is equal to pressure at the bottom of A which is equal to pressure at the bottom of A which is equal to pressure at the bottom of C या तिनी ही फ्लूटचा बॉटम सर्फेसोर असला प्रेशर है सार्ख आए these will these instruments will not indicate different pressure for these three containers then this is the this is that observation which will make us surprise है आसा observation आए कि जे आपले आ सर्ज बने लोजिकली आपले जे काड लेला कन्क्लूजन आए तया चाशी कोइंसेड होत नहीं तया चाशी विपरित आए तया मोडे एक विस्मय कारकाशी परिस्थिती या टिकानी तयार हूँ शक्ते परिसेज है तया कि तया यहां टिकानी या टिकानी यह मोडेश्य स् म COंसे परिसेजिती सुपर करना polarization Hydrostatic paradox is all about the failure in understanding the clear behavior of the fluid pressure or the dependence of fluid pressure only on to the height above the surface supporting that fluid. So when we understand the behavior of the fluid scientifically then we can conclude that there is not at all any paradox. So we will try to understand why the pressure at point B is not more and why the pressure at the base of this container C is not less. So we will analyze the weight of this fluid how it has been balanced by the walls of the container and the base of this container. For that we will consider this base B and its incline walls. And now consider that the fluid is filled to this level. So I will say this to be as M1. Let us call this to be as M2 and M3. So you can see that the weight of the fluid acting on this base A, base of area A is only due to the fluid mass in this vertical portion. So that the weight of this base is not supporting the mass from the base C is also due to the fluid system. So the weight of the fluid is also due to the fluid. This base is not supporting the mass from the base A, base of the fluid system. दीज ट्राइंगुलार एरियाज, हाजो बेस आए, हाँ बेस या ट्राइंगुलार एरिया मदिल मास ला सपोर्ट करा लेला नहीं है, परनामी या ये यवड़ा एरिया वर जे प्रेशर त्यार वालेले, ते केवल या ये चावर याच येवड़ा हाइट परेंद, वेड़ा हाँ फलीसी प्लयाच फलीड मास मुलए, ते प्रेशर अठरा लेले, देऊ केवल ये वर्टीकल पोर्शै मदलजर मास सपोर्ट करता से, तर या अंचैन Närले प्लिड़ा मस आह भूज्ग को छुट्पोर्ट करता से, या चालामीड़ा कग उंपोर्ट कर YOUCR मास सप बैलेंस्ट तो हे वेट कशा पद्धिति ने बैलेंस वाई लेड़ है। So, we will see that this fuel is exerting pressure not only on to the bottom but also the walls of the container. आपलाल एक गोस्त पक्की याठी का निमाहिता है कि कुनते ही fuel केवल तेचा bottom और प्रेशर एग्जर्ट करत नहीं। या ट्रिंगुलार पॉर्शन मदे भरले ल्या मास मुले का अट्वी प्रेशर अट्वी प्रेशर अट्वी. So, the pressure on these inclined walls will be due to the mass supported into these triangular sections. So, if I combine these all forces due to this weight of this fluid mass then I can say that in this triangular section the pressure is acting at an angle 90 degree to the walls of container. या ट्रिंगुलार सेक्शन मदे भरले ल्या फ्लूड मुले या कंटेनर चाव वाल वर जे प्रेशर अट्वी प्रेशर नेमी करता या वाल्स लकसा से नॉर्मला से. It will always be perpendicular to the walls of container. That's why these walls of container will generate a reaction to this support to this fluid pressure. या वोल्स of container या टिकानि कायर करतिल नॉर्मल रेक्शन तयार करतिल. So, this reaction will also be perpendicular to the inclined face. या टिकानि तयार जाली ही जी reaction आहे, ही reaction शुद्धा या इनॉर्मला से. So, this is the force of reaction acting normal to this inclined support. That's why this inclined normal reaction या टिकानि रेक्शन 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 शुद्धा काये and one as vertical component. So, if this reaction is taken to be R then this inclined reaction R can be resolved into one horizontal component and in vertical component. Similarly, on this face also the inclined face will generate its Reaction R which will be perpendicular to this face means this will be inclined ती या कंटेनर चे फेस्टा पर्पेंड़कुलर आस्टे मुले इंक्लाइन आसे जो इंक्लाइन आस्टे मुले आपने चे दोन कंपोनेंट कुरू शक्तो horizontal component and vertical component so the horizontal components on all sides will cancel each other so या बादुचा आर्याच आनि या बादुचा आर्याच क्यों हा सहु बादुचा आर्याच एक मेंका लकाय करतील cancel करतील मंजे या reaction चा फक्त वर्टिकल कंपोनेंट या टिकानी शिल्लक रहेल so if we summarize all add the all vertical components then these all vertical components will balance the weight of the fluid acting downward in this triangular section so आशा बाद्द थिने या कंटेनर चा इंक्लीन साइट स्वर्ट से फोर्ट आर्याच प्रेशर मुड़े तयार जाली जी normal reaction आये या normal reaction चे vertical component आना so these are in vertical directions and the weight in this triangular portion is acting vertically downward reactions are vertically upward so this vertical components of these reactions will balance the mass into triangular portion So in simple words We'll draw the conclusion एकदम साध्या सब्दा मदे आपन याचा conclusion पाऊड कि या प्रापध्यती चा container मदे हाजो base आहे horizontal place याचा वर जवड़ वर्टिकल मास फ्ल्यूडच रेश जाली लाहे यवड़ मास फक्त या बेश वर प्रेशर थ्यार करें या भागा तिल फ्ल्यूडच वेट या बेश ची reaction बैनस करें मग triangular section मतल मास कोन बैनस करें तर triangular section मतल मास या जा incline या जा साएद या जा वर तक वेट करें तस वाइ इस incline faces will generate the reaction and this reaction can be resolved into two components horizontal and vertical so these horizontal components will cancel out each other remaining is only vertical component and these vertical components will balance the vertically downward acting weight of the fluid in this triangular section या triangular section मतल मतल मेट या वाल चा reactions balance कर तसले मुडे हे वेट या बेस वर प्रेशर तैर करनार नाइ परिनामी या कंटेनर बी चा बेस वर बरोग बर कितक्याच मास मुणे प्रेशर तैर वील जितका मास या ए कंटेनर मुदे काई जालेले support जालेले करन ए कंटेनर चा सर्वो बाल्स कषयाए वर्टीकल है दाट सुथ़ए प्रेशर अब बाटम बी इस एक्पस तू प्रेशर अब बाटम ए प्रेशर अब बाटम ए जावाँ एजेस आऊटसाइड इंकलेन आहेद त्योवाँ आपन सम्ज़न केतलाः परन्तो जहों एजेस इंसाइड इंकाय नाहेत तेहों सुद्धा प्रेशर ब्रबर वर्टिकल वाल्स यहोड़त कसकाय भरता सो सी चा केस मदे एंटेनर सी चा बाप्तीत प्रेशर पुना ब्रबर यहोड़त कसकाय भरता है so now here what is happening now here the expected mass that is being supported is less यह ठीकानी तर A आनी B दोनी पेक्षा फ्लुड़त जोड़ मास साथ मजे आय तेह कमी आहे तरेशुदा यह ठीकानी प्रेशर A यहोड़त कसकाय भरता है how the pressure at the bottom of C is equals to pressure at bottom of A so we will draw this diagram again here so this is the base area A which is supporting the fluid so this is the inclined edge of this container C this is another inclined face of this container C and now the fluid is filled to this level now we will try to draw vertical lines from these two points so this much area of this bottom is supporting the vertical portion, the portion of the fluid filled into this vertical area, into this vertical space. Now there is fluid into this triangular area. या triangular area मझे शुद्धा fluid काये? शिल्ल काये? या triangular area मझे शुद्धा जस या bottom वर प्रेश्यर कारेलेž असेल, तसस्ते या वाल्स वर शुद्धा email pressure exert और येले असेल. So, on these walls, on these walls, this pressure is acting Normally. ये ये जी प्रेश्यर है? ही pressure या वाल्स ला कस परनामी या वाल्स या फ्लिट वर सुद्धा का एक करतिल, प्रिशर एक करतिल, प्रिशर एक करतिल. So, these walls will generate reaction. This reaction will again be perpendicular to face of the walls. या वाल्स ची रेक्शन सुद्धा तैंचा फेसल कशी आसेल, perpendicular आसेल, किवा normal आसेल. If we resolve this reaction now into horizontal and vertical components, जर आता ही रेक्शन अपन दोन कंपोनें मदे रिजोल केरी, horizontal and vertical components. You can see that these horizontal components will cancel out each other and these vertical reactions will add to the mass of fluid. या वर्टिकल रेक्शन ची मतरकाई विल बेरिज विल आनि ही बेरिज या शर्फेस वर्ट. So, now this fluid mass is exerting reaction. which is perpendicular to this. Now the surface is acting a normal reaction in this side. So, this can be resolved into two components. R-E-H and R-V. Now this R-V on all sides. Now this R-V on all sides will add extra force which will exert extra pressure on to this bottom. या बॉटम गोर या शर्व आर्वी मिलून अडिशनल पोरस काय करतिल, act करतिल. That's why even if less amount of fluid is being supported here by this bottom of this container C, more pressure is being exerted on that bottom. परिनामी, fluid mass जरी कमी support के लेलासेल, तरी सुधा, जे P-A यवड़ प्रेशर या ठीकन या आट भालेले, तर या ठीकनी, expectation pressure, जास्त प्रेशर आए, जास्त प्रेशर कुटुन या इलेले, तर वाल्स अप्रेशन, the component of reaction of the walls of container, आनी या ठीकनी expectation pressure, कमी pressure आए, तर प्रेशर कुन बालेले, तर अगें, this additional pressure, this extra pressure in this triangular portion is being balanced by the reactions of the walls. So, this is how, when we understand the, how a fluid exerts pressure on to the bottom and its walls, we can say that this hydrostatics paradox is not at all a paradox and it is completely in accordance with laws of fluid mechanics. तर आपलेला समंत इल की हा कंते प्रकार्चा विरुदा भास नसुन, शुरुआ तिला, जैवली आपलेला, fluid चा behavior बाप्तीत, सर्व लॉज क्लियरली महीत नहों थे, तेवुँँँँँँँँँँआ आपन या पैराडॉक्स आस स्ट्रीट के लेला होते, या फ्रीवट्चा बाटम ला कुटे उने ही एक्स्ट्रा, क्यों लेश प्रेशर पैर जालेला नाई, तेज़ा करन आपनासा कंक्रूजन कडू शकतो, कि फ्रीवट्चा प्रेशर, हे सर्व तहा त्याला सपोर्ट करना रिया, फेश चा वर फ्लुड ची किती हाइट आहे या हाइट वर गुम्टली डिपेट आहे the fluid pressure depends only on to this vertical height and it does not depend on other factors like the shape of the container shape of the container container वरते डिपेट नहे the hydrostatics paradox can be understood in detail by one more diagram so we will try to understand the hydrostatics paradox by one more diagram this is diagram given into our new textbook so here there are four different containers of different shape and size and they are all connected to each other so that fluid inside them is free to communicate so liquid always maintains its level inside the environment so liquid always maintains its level inside of the container so here the fluid has the shape and size is different so every time in this container we have the fluid level of the level into the section B. या C part मदे जास्ता फूद भर लेले कशा प्रेक्षा या B part प्रेक्षा. तो simply काय वाला पाइचे? कि या C point और प्रेशर जास्ता सल पाइचे. So, pressure at this at the bottom of this part C should be greater than the pressure at the bottom of B. So, the PC should be greater than PB. So, naturally what should happen? The fluid from this C section should move to the section B and level of the fluid should increase into the B. तो या C section मदे जास्ता प्रेशर आस्ता ले मुडे. इकड़ुन fluid मूँ हून, उट वाडाल पाइचे? B मदे वाडाल पाइचे. मजे B container मदे हेल, fluid ची लेवल ही C container प्रेक्षा जास्ता आसा याला हवी. प्रन्तु हे liquid भरत आस्ता ना आप्रेला सजान वेल की कोंते इक्षन आला या चारी ही container मदेल, fluid ची लेवल ही काय राते? समान राते मंजे चारी ही container चा बोटम ला नेमी करता, fluid pressure कसा है? सार्क है. So, how the fluid pressure can be same at the bottom of all these four containers even if they are having different cross-sectional areas and they are supporting different mass of the fluids. So, just we learn into our previous diagram, आपन अधीचा डाग्रम मदे श्तरी के ला प्रमानिया, vertical boundaries असलेल, fluid जाए वले आ है, ते यंटार मास ते बेस काय कर लेला है, support कर लेला है, यंटार मास ते इंटार मास ते ने इंटार ने इंटार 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 is being balanced by the walls of the container, by the normal reaction provided by the walls and when these are inclined inside, then the additional pressure that is being exerted on to the base is again due to the walls of the container, due to the normal reaction of the walls of the container, या तिका नई, expectation pressure fluid pressure कमी होता है कर अधिशनल fluid mass या normal reaction balance करता है तर यह ठीका नहीं अधिशनल pressure expectation pressure additional pressure अपलता है जर्यल दिस्त तर है additional pressure कोना मुए contribute वह रिले ता again this is due to the normal reaction provided by the walls of the container this is how we can understand the hydrostatics paradox so we will learn the Pascal's law and its application into our next lecture till then thank you